गाइस हम आज बात करने वाले हैं टेक्निक्स ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट की। जो हम ये टेक्निक्स ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट पढ़ रहे हैं, ये हम सेकंड चैप्टर business studies का, जो कि हमारा कौन सा है, प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट के अंदर पढ़ रहे हैं। अभी तक हमने प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट में प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट की इंपॉर्टेंस, प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट की कैरेक्टरिस्टिक, प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट में कौन-कौन से कौन-कौन से प्रिंसिपल्स के बारे में हमने पढ़ा था, जनरल प्रिंसिपल्स के बारे में पढ़ा था और साइंटिफिक प्रिंसिपल्स के बारे में पढ़ा था, राइट। तो हम आज बात करने वाले हैं साइंटिफिक टेक्निक्स ऑफ मैनेजमेंट की। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर देना। जिसने भी अभी तक चैनल के बेल आइकन को नहीं दबाया, प्लीज़ दबा देना। और जो हम वीडियोस बनाते हैं वो अकाउंट्स, इकोनॉमिक्स और business studies के रिगार्डिंग बनाते हैं। और अभी हमारा जो business studies का है वो सेकंड चैप्टर है, मतलब हमारा जो business studies की सीरीज़ चल रही है, राइट। हम तो आगे बढ़ लेते हैं। तो पहला जो हमारा पहला जो हमारा साइंटिफिक टेक्निक या टेक्निक है जो हमारी साइंटिफिक, वो कौन सी है? फंक्शनल फॉरमैनशिप है। फंक्शनल फॉरमैनशिप हमारी जो देरी की है वो किसने दी है? एफ डब्ल्यू टेलर ने दी है। एफ डब्ल्यू टेलर ने हमारे साइंटिफिक प्रिंसिपल्स भी दिए थे, राइट। तो एफ डब्ल्यू टेलर ने हमारे कौन सी वाली टेक्निक दी है? फंक्शनल फॉरमैनशिप टेक्निक दी है। उसमें एफ डब्ल्यू टेलर ने कहा है कि जितने भी हमारे फॉरमैन होते हैं, फॉरमैन कौन होता है? ऐसे इंसान जो क्या करते हैं, दूसरों को सुपरवाइज करते हैं, दूसरों को डायरेक्ट करते हैं, अपने से नीचे वालों को क्या करते हैं, डायरेक्ट इंस्ट्रक्ट करते हैं। उन लोगों को क्या नाम दिया जाता है? फोरमैन नाम दिया जाता है। तो यहाँ पे एफ डब्ल्यू टेलर ने कहा कि जो हमारे फोरमैन होते हैं किसी भी फैक्ट्री के अंदर, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, वो लोग या उन लोगों के अंदर सारी की सारी क्वालिटीज़ नहीं होती है। मतलब कि एक ही इंसान के अंदर सारी की सारी क्वालिटीज़ नहीं होती है। जैसे मैं बात करूँ कि गुड हेल्थ नहीं होती है उनके अंदर, ऑनेस्टी नहीं होती है, एनर्जी नहीं होती है, उतनी नॉलेज नहीं होती है, ठीक है। तो मैं बात कर रहा था कि जो एफ डब्ल्यू टेलर ने कहा है कि जो फॉरमैन है उनके अंदर सारी की सारी क्वालिटीज़ नहीं होती है, इसलिए जो हमारे एफ डब्ल्यू टेलर हैं उनने क्या किया है, उनने आठ स्पेशलिस्ट फैक्ट्री के अंदर आठ स्पेशलिस्ट क्या किए गए हैं, उनने इंट्रोड्यूस किए गए हैं, राइट। तो यहाँ पे मैं बता देता हूँ कौन-कौन से आठ स्पेशलिस्ट हैं। तो पहला मैं बात करूँ जो हमारा फैक्ट्री मैनेजर था, फैक्ट्री मैनेजर ने दो इंचार्ज रखे हुए थे, एक रखा हुआ था प्लानिंग इंचार्ज, एक रखा हुआ था प्रोडक्शन इंचार्ज। जो प्लानिंग इंचार्ज थे उसके अंडर में भी चार काम कर रहे थे और जो प्रोडक्शन इंचार्ज था उसके अंडर में भी चार लोग काम कर रहे थे। इन्हीं लोगों को क्या नाम दिया जा रहा है? फोरमैन नाम दिया जा रहा है। क्या बात क्लियर हो रही है? ठीक है। तो प्लानिंग इंचार्ज के अंदर हम चार चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे, जैसे instruction card clerk, route clerk, time and cost clerk, disciplinarian. वैसे ही मैं बात करूँ प्रोडक्शन इंचार्ज के अंदर भी हम बात करेंगे speed boss, gang boss, repair boss और इंस्पेक्टर, ठीक है। ये सब किसको हैंडल करते हैं? ये सब फोरमैन को, ये सब वर्कमैन को क्या करते हैं, हैंडल करते हैं। तो मैं बात कर लेता हूँ सबसे पहले इंस्ट्रक्शन कार्ड क्लर्क की, जो प्लानिंग इंचार्ज के अंदर आता है।
तो प्लानिंग डिपार्टमेंट या प्लानिंग इंचार्ज की मैं बात करूँ तो इसके अंदर हमारा जो पहला वो आता है कौन, फोरमैन। वो हमारा कौन होता है, इंस्ट्रक्शन कार्ड क्लर्क होता है। ये ऐसा फोरमैन होता है जिसके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है जनरल इंस्ट्रक्शन देने की, राइट। ये क्या करता है, ये वर्कमैन को जनरल इंस्ट्रक्शन देता है। उसके बाद मैं बात करूँ रूट क्लर्क की। रूट क्लर्क हमें क्या, ये एक ऐसा फोरमैन होता है, ठीक है, वो जिसके ऊपर किस चीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, काम को सीक्वेंस या स्टेप में करवाने की क्या होती है, रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। ये कौन से काम को सीक्वेंस या स्टेप्स में करवाता है, मैकेनिक, मैकेनिकल और मैनुअल काम को। उसके बाद मैं बात करूँ तीसरा जो हमारा प्लानिंग डिपार्टमेंट के अंदर फोरमैन है वो कौन है, टाइम एंड कॉस्ट क्लर्क, ठीक है। टाइम एंड कॉस्ट क्लर्क क्या करता है, ये फोरमैन हमारा क्या करता है, टाइम को और टाइम को फिक्स करने में मदद करता है कि कब कौन काम करना स्टार्ट करेगा और कब तक उसका काम कंप्लीट हो जाना चाहिए। और साथ साथ में ये क्या करता है, ये कॉस्ट शीट भी बनाता है, ठीक। उसके बाद मैं चौथे और लास्ट प्लानिंग डिपार्टमेंट के अंदर फोरमैन की बात करूँ तो हमारा है डिसिप्लिनेरियन। ये क्या करता है, ये एक ऐसा फोरमैन होता है जो क्या करता है, ये इंश्योर करता है, ये देखता है कि काम सिस्टमेटिक वे में हो रहा है कि नहीं हो रहा, ऑर्डरली हो रहा है कि नहीं हो रहा एक फैक्ट्री के अंदर। तो मैं आगे बात कर लेता हूँ प्रोडक्शन डिपार्टमेंट या प्रोडक्शन इंचार्ज की। इसके अंदर भी हमारे चार फोरमैन होते हैं। तो पहला फोरमैन का नाम क्या है, स्पीड बॉस। स्पीड बॉस क्या इंश्योर करता है, ये इंश्योर करता है कि टाइमली काम होना चाहिए, ठीक है, टाइमली काम होना चाहिए। उसके बाद मैं बात करूँ दूसरा हमारा जो फोरमैन है वो कौन है, गैंग बॉस है। गैंग बॉस क्या करता है, जितनी भी मशीन्स, टूल, रॉ मटेरियल है उन सबको अरेंज करने में मदद करता है हमारा गैंग बॉस। उसके बाद मैं बात करूँ रिपेयर बॉक्स की। रिपेयर, रिपेयर बॉस हमारा क्या करता है, रिपेयर बॉस हमारे रिपेयर बॉस के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि सारी की सारी मशीन्स और टूल्स को वर्किंग कंडीशन में रखना। कल के दिन कोई मशीन ख़राब होती है तो उसकी वो किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, रिपेयर बॉस की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि उसको ठीक करा के वर्किंग कंडीशन में लाएगा। उसके बाद मैं लास्ट फोरमैन की बात करूँ, इंस्पेक्टर होता है। इंस्पेक्टर क्या करता है, इंस्पेक्टर ये चेक करता है जो वर्कर को हमने कहा था क्या वो उसी क्वालिटी को मेंटेन कर रहा है कि नहीं कर रहा है, और जितना हमने प्रोडक्शन, जितना हमने आउटपुट प्रोड्यूस करने के लिए कहा था क्या वो उतना प्रोड्यूस कर रहा है कि नहीं कर रहा है। क्या बात क्लियर हो रही है, ठीक है। इसके बाद मैं बात करूँ, इसके बाद हम बात करते हैं सेकंड मेथड, सेकंड टेक्निक किसकी, किसकी बात कर रहा हूँ, second technique of scientific management की। तो जो हमारा सेकंड टेक्निक है उसका नाम क्या है, मेथड स्टडी है। सेकंड टेक्निक का नाम हमारा मेथड स्टडी है। और जो मेथड स्टडी है उसके अंदर इन्वॉल्व होता है क्या चीज़, study and comparison of alternative methods of doing a particular job and selection of most suitable method. मतलब हम स्टडी मेथड के अंदर हम क्या करते हैं, ये हम बहुत सारे अल्टरनेटिव से एक क्या करते हैं, एक सुटेबल मेथड को चूज़ करते हैं। हमारे पास बहुत सारे मेथड हमारे पास मिले हैं, पर उनमें से हम कोई एक सुटेबल मेथड को क्या करते हैं, चूज़ करते हैं, उसी को क्या नाम दिया जाता है, मेथड स्टडी नाम दिया जाता है। मैं आपको वीडियो से, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ बता दूँ कि जो हम ये टेक्निक्स पढ़ रहे हैं, जो हमने अभी तक प्रिंसिपल्स पढ़ लिए हैं, साइंटिफिक या फिर जनरल, ये सब हमारे कहाँ आते हैं, केस स्टडीज़ में काम आती हैं, right. Third technique of scientific management हमारा क्या है, मोशन स्टडी है। Motion study means, motion study हमारे क्या करता है, जितने भी हमारे अननेसेसरी क्या होते हैं, मोशन होते हैं, उनको क्या करने का, एलिमिनेट करने का काम कौन करता है, मोशन स्टडी करता है, ठीक है। मोशन स्टडी का ही मेन ऑब्जेक्टिव क्या है कि वो एलिमिनेट करता है अननेसेसरी मोशन को, ठीक है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं मोशन स्टडी के बाद फैटीग स्टडी है। फैटीग स्टडी में हम पढ़ते हैं क्या है, फैटीग स्टडी में हम पढ़ते हैं कि रेस्ट इंटरवल, रेस्ट इंटरवल कितना मिलना चाहिए, कितना मिलना चाहिए किसी भी वर्कर को, राइट। ये डिटरमाइन करते हैं कि वर्कर को कितना रेस्ट इंटरवल मिलना चाहिए, उस चीज़ की ड्यूरेशन डिसाइड करते हैं, ठीक। उसके बाद मैं बात कर लूँ फैटिग स्टडी के बाद हमारा जो टाइम स्टडी है, टाइम स्टडी के अंदर हम क्या पढ़ते हैं, टाइम स्टडी के अंदर हम ये पढ़ते हैं कि जो वर्कर हैं वो वर्कर किसी भी चीज़ को किस टाइम पर क्या कर रहे हैं, पूरा कर रहे हैं। हम उन लोगों के लिए क्या करते हैं कि स्टैंडर्ड, एक स्टैंडर्ड टाइम क्या करते हैं, एक स्टैंडर्ड टाइम सेट करते हैं, ठीक है, कि उस टाइम पर उसे क्या करना होता है, अपना काम कंप्लीट करना पड़ता है, ठीक है। ये किस में आता है, टाइम स्टडी में आता है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं सिक्स स्टडी की, सिक्स्थ टेक्निक की। जो हमारे सिक्स्थ टेक्निक है वो क्या है, डिफरेंशियल पीस वेजेस सिस्टम। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है हमारे किसके लिए, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि पूछा जाता है चार नंबर पे कि what do you mean by differential piece wages system. तो हम बात कर लेते हैं जो हमारे टेलर थे, एफ डब्ल्यू टेलर थे, उनने क्या कहा था कि जो हमारे ऑर्गेनाइजेशन में वो दो तरह के वर्कर रहते हैं, एक तो इफ़िशिएंट वर्कर रहता है और एक इनएफिशिएंट वर्कर रहते हैं। इफ़िशिएंट वर्कर आप कैसे समझ सकते हो, इफ़िशिएंट वर्कर जो अच्छा काम करते होंगे, ठीक है, टाइमली वर्क करते होंगे, अपनी कॉस्ट को ध्यान में रखते, ध्यान में रख कर काम करते होंगे, उनको हम नाम देते हैं इफ़िशिएंट वर्कर। वैसे ही मैं बात करूँ इनएफिशिएंट वर्कर, वो वर्कर होते हैं जो क्या करते हैं, टाइमली भी काम नहीं करते हैं और अपनी कॉस्ट को भी ध्यान में नहीं रखते हैं। तो यहाँ पे एफ डब्ल्यू टेलर ने क्या कहा कि जो हमारे ऑर्गेनाइजेशन है, हमारी फैक्ट्री है, उसके अंदर क्या होते हैं, दो तरह के वर्कर होते हैं, इफ़िशिएंट वर्कर और इनएफिशिएंट वर्कर। जो हमारे इफ़िशिएंट वर्कर हैं उनको क्या मिलना चाहिए, उनको ज़्यादा क्या मिलना चाहिए, ज़्यादा वेजेस, ज़्यादा क्या मिलना चाहिए, उनको ज़्यादा रेम्यूनरेशन मिलना चाहिए, ठीक है। और जो इनएफिशिएंट वर्कर है उनको क्या मिलना चाहिए, कम मिलना चाहिए, क्या रेम्यूनरेशन। ये कौन बोल रहा है, एफ डब्ल्यू टेलर बोल रहा है। ऐसा क्यों बोल रहा है, क्योंकि जो जितना अच्छा काम करेगा उसको उतना अच्छा क्या मिलना चाहिए, उतना उसको उतना अच्छा पैसा मिलना चाहिए, बजाय जो जितना गंदा काम करे उसको उतना गंदा क्या मिलना चाहिए, पैसा मिलना चाहिए, उसको ऐसा नहीं कि उसको भी बराबर पैसा दे रहे हैं हम और इफ़िशिएंट वर्कर को भी हम बराबर पैसा दे रहे हैं, ठीक है। तो एफ डब्ल्यू टेलर ने क्या किया, कुछ स्टैंडर्ड आउटपुट सेट कर लिए थे, ठीक है, कि उस हिसाब से हम क्या करेंगे, उनका वेज रेट फिक्स करेंगे। तो उसने कहा था एफ डब्ल्यू टेलर ने कि हम क्या करते हैं, तीन तरह के स्टैंडर्ड सेट कर लेते हैं। एक तो करता है पहला wage rate for standard output, ठीक है। हमने बोला था कि एक दिन में आपको क्या करना है, दस मटीरियल, दस चीज़ों का क्या करना है, प्रोडक्शन करना है। और उसने क्या कर दिया, उसने दस की दस चीज़ों का प्रोडक्शन कर दिया एक दिन में। तो उसको क्या मिलना चाहिए, एक स्टैंडर्ड वेज रेट मिलना चाहिए। वैसे ही मैं बात करूँ wage rate for more than standard output, हमने बोला था कि दस चीज़ें आप बनाएंगे, पर उसने कितनी बना दी, पंद्रह चीज़ें बना दी। तो उसको और ज़्यादा क्या मिलना चाहिए, उसको और ज़्यादा वेजेस मिलने चाहिए। वैसे ही मैं बात करूँ तीसरा, wage rate for less than standard output, कहा था हमने कि दस तो मिनिमम बनाने ही बनाने हैं, पर उसने कितने बनाए, उसने सिर्फ और सिर्फ सात बनाए, तो इसको सबसे कम मिलना चाहिए क्या चीज़, वेज। तो यहाँ पे कुल मिला के ये बात ये कि बात आती है कि जो इफ़िशिएंट वर्कर और इनएफिशिएंट वर्कर होते हैं हमारे यहाँ, उनके अंदर क्या आता है, एक मोटिवेशन की भावना पैदा हो जाती है। क्यों हो जाती है, क्योंकि इनको पता है कि जो हम अच्छा काम करेंगे, जो हम स्टैंडर्ड आउटपुट प्रोड्यूस करेंगे, स्टैंडर्ड आउटपुट पर डे निकालेंगे, तो क्या होगा, हमें अच्छा वेज मिलेगा, ठीक है, अच्छा वेज रेट मिलेगा। वैसे ही मैं बात करूं जो ये, ये मोर देन स्टैंडर्ड आउटपुट निकालेंगे तो इनको और अच्छा वेज रेट मिलेगा, और जो लेस देन स्टैंडर्ड आउटपुट निकालेंगे तो इनको बहुत कम क्या मिलेगा, वेज रेट मिलेगा। तो यहाँ पे क्या एक मोटिवेशनल फैक्टर का काम करता है कौन, डिफरेंशियल पीस वेजेस सिस्टम। तो इसके बाद हम लास्ट टेक्निक के बारे में बात कर लेते हैं जिसका नाम है स्टैंडर्डाइजेशन और सिंप्लीफिकेशन। काफ़ी बार ये क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम में, तो हम समझ लेते हैं कि स्टैंडर्डाइजेशन और सिंप्लीफिकेशन का मतलब होता क्या है। स्टैंडर्डाइजेशन का मतलब है कि ये ऐसी प्रोसेस है जहाँ पे हम स्टैंडर्ड सेट करते हैं हर एक बिजनेस एक्टिविटी के लिए, ठीक है। स्टैंडर्ड कैसे, किस तरह के स्टैंडर्ड की मैं बात कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ कि हम किस तरह का प्रोसेस हम क्या करेंगे, किस तरह का प्रोसेस हम फॉलो करेंगे, ये भी एक स्टैंडर्डाइजेशन के अंदर आता है। वैसे मैं बात कर रहा हूँ किस तरह का हम रॉ मटेरियल फॉलो करेंगे, ठीक है, किस तरह का हम रॉ मटेरियल यूज़ करेंगे, ये भी किसके अंदर आता है, स्टैंडर्डाइजेशन के अंदर आता है। Time, product, machinery, method, working condition, किस तरह से हम किसी भी मशीन का यूज़ करेंगे, कौन से हम मेथड फॉलो करेंगे, कौन सा हम मेथड यूज़ करेंगे, किस तरह के हमारे प्रोडक्ट होंगे, किस टाइम पे हम अपने, किस टाइम पे हम, कितने टाइम पर हम अपने प्रोडक्शन कर देंगे, ये सब हमारे किसके अंदर आता है, स्टैंडर्डाइजेशन के अंदर आता है। कुल मिला के मैं बताऊं तो स्टैंडर्डाइजेशन हम स्टैंडर्डाइजेशन का मतलब क्या होता है कि हमें जब हम कोई भी एक मेथड फॉलो करें तो उसको ही हम तीन चार पाँच छः साल तक हम फॉलो करते रहने चाहिए। ऐसा नहीं कि आज हमने एक अलग प्रोसेस फॉलो करी, कल हम दूसरी अलग प्रोसेस फॉलो कर रहे हैं। आज हमने एक अलग मशीनरी से हमने आउटपुट निकाला, कल हम अलग मशीनरी से आउटपुट निकाल रहे हैं।
आज हमने एक मशीनरी यूज़ करी है, हम कल दूसरी मशीनरी यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। कोई एक घंटे में काम करके दे रहा है तो कोई दस घंटे में काम कर रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। वहाँ क्या होना चाहिए, एक ऑर्गेनाइजेशन में होना क्या चाहिए, स्टैंडर्डाइजेशन होना चाहिए। मतलब हर एक चीज़ का क्या होना चाहिए, स्टैंडर्ड होना चाहिए कि जिस रॉ मटेरियल का तुम स्टार्टिंग से यूज़ कर रहे हो वही रॉ मटेरियल दस साल बाद भी यूज़ होना चाहिए। क्या बात समझ में आ रही है? उसके बाद मैं बात कर लेता हूँ सिंप्लीफिकेशन की। सिंप्लीफिकेशन का मतलब क्या होता है, एलिमिनेट करना किस चीज़ को, unnecessary diversity, unnecessary diversity of product. कि देखो होता क्या है, कई बार, कई बार क्या होता है कि जैसे फैक्ट्री होती है, फैक्ट्री मान के चलो वो, वो किस चीज़ की फैक्ट्री है, वो शूज़ की फैक्ट्री है। शूज़ की फैक्ट्री है तो उसने मान के चलो एक शूज़ बनाया कितने, सात नंबर का, उसी के बाद उसने बना दिया seven point, seven point one का, ठीक है। उसके बाद उसने एक और साइज़ बना दिया सेवन पॉइंट फाइव का, फिर उसने बना दिया आठ नंबर का। हमें क्या करना है, सिंप्लीफिकेशन का मतलब क्या है कि जो अननेसेसरी डाइवर्सिटी है, अननेसेसरी डाइवर्सिटी मतलब कि एक ही प्रोडक्ट के तुमने हज़ार साइज़ बना रखे, ये गलत बात है। हमें क्या करना चाहिए, कम साइज़ बनाने चाहिए पर अच्छे साइज़ बनाने चाहिए। हमें आके हमें फालतू चीज़ों को क्या करना चाहिए, एलिमिनेट करना चाहिए। हमें कम प्रोडक्ट, कम प्रोडक्ट के कम वैरायटी में क्या करना चाहिए, ध्यान देना चाहिए और उन्हीं को, उन्हीं को क्या करना चाहिए, उन्हीं को अच्छे से हमें क्या करना चाहिए, प्रोड्यूस करना चाहिए। ऐसा नहीं कि हम, हम बहुत सारी वैरायटी के साथ क्या कर रहे हैं, बहुत सारी वैरायटी में हम क्या करते हैं, डील करते हैं और कोई भी वैरायटी में हम अच्छे से काम नहीं कर पाते हैं। इससे अच्छा तो ये है कि हम सिंप्लीफिकेशन करें। हम क्या करें, अननेसेसरी डाइवर्सिटी को क्या करें, अननेसेसरी डाइवर्सिटी को एलिमिनेट कर दें और कुछ प्रोडक्ट बोले तो लिमिटेड प्रोडक्ट के साथ हम क्या करें, डील करें, उन प्रोडक्ट की हम क्या करें, अच्छे से क्वालिटी बिल्ड करें। बात समझ में आ रही है? बाकी आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। जो वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, और जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो।